हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारा भारत चैनल पर एक और फ्रेश वीडियो के साथ। आज हम बात करेंगे आइसर के नए मॉडल Eicher 776 के बारे में, जो कि एक स्टाइलिश लुक में कंपनी ने निकाला है फार्मर्स के लिए। इसके क्या-क्या फीचर हैं, कितना इसका price है, कितनी कीमत में ये लॉन्च होगा, कब ये लॉन्च होगा इंडिया में, प्रोडक्शन में कब आएगा, खेती में कब काम में आ सकता है और कब आएगा ये हमारी मार्केट में, और क्या नया है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो देखते रहिए पूरी वीडियो को एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को शेयर ज़रूर करना, क्योंकि इस मॉडल की जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोग चाहते हैं। तो मैं पूरी जानकारी लेकर आया हूँ आपके कहने पर, आपके कमेंट के अनुसार, आपने जो जो डिमांड की थी उसके हिसाब से। तो सबसे पहले कर लेते हैं इसका Review और फिर इसके फीचर और कब लॉन्च होगा और कितनी कीमत में आएगा ये बात करेंगे। तो स्टाइलिंग इसकी न्यू दी गई है, बिल्कुल न्यू लुक में दिया गया है, अच्छा है। इंजन इसका वाटर कूल्ड दिया गया है, जैसे अभी तक एयर कूल्ड आ रहे थे आइसर के बहुत सारे मॉडल, तो इसमें वाटर कूल्ड दिया गया है। और इसका हॉर्स पावर जो है 75 है, 75 एचपी का Tractor है और 3 सिलेंडर का Tractor है। क्यूबिक कैपेसिटी 3300 है, बोर और स्ट्रोक है 108 120, टर्बो चार्जर दिया गया है। इसके जो गियर हैं 12 forward और 12 ही इसमें reverse के दिए गए हैं। जो फाइनल इसकी ड्राइव है प्लेन एंट्री ड्राइव दी गई है, डुअल क्लच में है, डबल क्लच में आपको मिलेगा। स्टीयरिंग पावर है और PTO 540, एमएस PTO भी है, multi speed PTO और reverse PTO भी है, दोनों दोनों दिए गए हैं। ब्रेक इसमें ओआई भी दिया गया है, डिफ लॉक भी दिया गया है। हाइड्रोलिक लिफ्ट कैपेसिटी 2155 किलोग्राम की दी गई है और fuel tank की कैपेसिटी जो है 62 लीटर की है। बैटरी इसकी 88 एएच की है और फ्रंट एक्सल 2WD और 4WD दोनों में आता है, मतलब टू व्हीकल ड्राइव और फोर व्हीकल ड्राइव। चारों पहिए भी जान लगाएंगे और दो पहिए पिछले भी जान लगाएंगे। तो 2WD का साइज जो है फ्रंट का साढ़े सात बाई सोलह और रियर का है सोलह नौ अट्ठाईस का। और जो 4WD का साइज है वो है फ्रंट का ग्यारह पॉइंट दो चौबीस और रियर का है सोलह नौ तीस का। वेट की बात कर लेते हैं तो फ्रंट बम्पर बानवे किलो का दिया गया है और फ्रंट व्हील का जो है 48 किलोग्राम से 24 किलोग्राम पर व्हील का दिया गया है। फ्रंट जेरी जो वेट है इसका 17 केजी पर एक का दिया गया है और रियर व्हील जो है 70 केजी 35 किलो पर व्हील का दिया गया है, मतलब दोनों का मिला के 70। PTO सील्ड भी दी गई है, स्विंग ड्रॉ बार भी दिया गया है, ट्रेलर ब्रेक भी दिए गए हैं, टोइंग हुक भी दिया गया है, फार्मर की किट भी दी गई है और टिपिंग टेलर किट भी दी गई है और एक्सपोर्ट डीकैल भी दिया गया है। ये सारे वो हैं। अब इसके फीचर की बात कर लेते हैं। तो ये Modern स्टाइल में दिया गया है जो कि एक यूनिक लुक देता है और चलाने में भी आसान लगता है, बढ़िया लगता है जब देखते हैं तो बंदा जचता है इस पे बैठ के। दूसरा है इसका फीचर comfort है, आपको काम करने में मज़ा आएगा, दिक्कत परेशानी नहीं होगी। जो इसका मजबूत चेसिस दिया गया है, चेसिस इसका अच्छी ताकत प्रदान करता है Tractor को, बॉडी बहुत मजबूत तरीके से बनाई गई है। अभी ये यूएसए वगैरह में, बाहर की कंट्रीज़ में चल रहा है आइसर, यहाँ अभी लॉन्च नहीं हुआ है। और हाइड्रोमेक हाइड्रोलिक भी अच्छी दी गई है और जो है डबल ड्राई फ्रिक्शन क्लच भी दिए गए हैं और इसके H D Synchromesh gear box भी दिए गए हैं जो मतलब ज़्यादा लाइफ लॉन्गर होते हैं, ज़्यादा दिन तक चलते हैं। अब बात ये इसके फीचर थे। अब इसकी कीमत की बात करते हैं तो इसकी कीमत जो आपको मिलेगी वो 8,90,000 से 9,50,000 के बीच में जब ये लॉन्च होगा उसके हिसाब से चलेगी। ये price मैं आपको बता रहा हूँ इस Tractor का, Eicher 776 tractor का price. ये कंपनी ने मुझे जो बताया वही कि इस हिसाब से यहाँ से यहाँ तक लॉन्च हो सकता है। अब लॉन्च कब होगा? लॉन्च ये हो सकता है 2021 के शुरुआत में, क्योंकि अभी इस बीमारी की वजह से कोई भी Tractor नया मार्केट में लॉन्च नहीं हो रहा है। तो 2021 में बताया गया है कि ये डेट है, जनवरी या फरवरी में ये लॉन्च होगा, तो तब तक आप वेट कीजिए, Tractor आ जाएगा। कोई सवाल है इससे रिगार्डिंग Tractor से तो आप कमेंट करिए और वीडियो को शेयर ज़रूर करना, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस Tractor की जानकारी लेना चाहते हैं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।